यही जो अद्यादेश है बड़ा अच्छा लग रहा है और किसान की तरफ भी थोड़ा ध्यान देख सरकार जैसे तेल है खाद बीज है उन से भी कुछ रात में अद्यादेश किसान के इत्में समझने से ही समझाओगा कुछ लोग बाग ना समझ रही बजयाता है वह अबना रहे हुए लेकिन बहुत अच्छा है हमारे साब से अपनी फसल को अपने आप बेच सके हैं कहीं भी जाकर बेच सके हैं कुछी प्राइवेट कंपनी को भी देच कहा है और मंडी में बजा कर बेच सकता है किसान के हक में बहुत संदर लागू हुआ है कि जितना जल्द से जल्द सरकार इसको लागू कर दे जो हम लोगों को हक में अच्छा हो सरकार जो बिला रही है उसका हम बिरोद नहीं करते हैं लेकिन सरकार को हम किशानों के वारों म और भी ज्यादा सोचना चाहिए आज जो हमारे जो उपज होती है उसके बिचोलिया फाइदा उठाते हैं हमारे बच्चे किशानी नहीं करना चाहते हैं क्योंकि उनको मालूम है कि मेहनत हम करते हैं और फाइदा कोई और उठाता है सरकार को हम किशानों के बारे में सोचना चाहिए जादा से जादा हमको करजा दे जिससे हम किसानी कर सके और लोगों तक अपना नाच पहुचा सके लेकिन सरकारी खदान जहां से हमारा राशन खरीदा जाता है सरकार खरिदती है वहाँ समर्थन मुल इतना कम दिया जाता है कि हमको बहुत नुक्सान होता है ये सब बातों को सरकार को देखते हुए किसानों को ध्यान देना चाहिए बिल के विशे में तो समर्थन कर रहा हूँ लेकिन सरकार हमारे जो है किसानों के वारे में भी सोचे कि मतलब काम करें और हमारे जो बिच्छा उलिया जो खा जाते हैं बीच में उनसे जो है काम नहीं हो पा रहा है और अगर हमारे किसान भाई अगर काम नहीं हो पाएगा तो हमारे बीच में हमारे बच्चे किसानी क्या करेंगे बेल का बिरुद नहीं हो रहा है, हमारे किसान इतने मतलब की बेकार हो चुके हैं, कुनकि किसानी सिलाचारी आ गई है, किसानी किसे बेरोजगारी हो गई है, किसानी चल नहीं रही है, आत्मत्या कर रहा है, और इससे जदा बात दुख कि क्या कहा है आप से. पेखु दिखाया रहा है किक इसकान अपनी अपनी फफसल को अपनी मोली भिग सकता है इस पर कसी प्रकाल सिक कोई पवंदी नहीं है छाहे बाहर बेंचे चाहे मंडी मेंडी बेंडी बंद नहीं होगी मंडी खुली रहेगी मित बहुत है एक यह में बहुत js declared कρχद मोरी जा सक यह फायदा होगा कि हमें हमारी सब्जी का और हमारे अन्न का भरपूर पैफ्टा हमें मिलेगा यह वजना किसानों के हित्म है, सरकार खमिश के लिए धन्नवाद देंगे